अगर वो मेरे जैसा दिखता है तो मेरा क्या कसूर? उल्टा तुम लोगों ने मेरा जीना हराम कर दिया है।
अपनों के लिए लड़ता है।
हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Box Office Score में। और गाइस आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ Leo, Ganapath, Bhagavanth kesari और Tiger nageswara rao movie की Box office रिपोर्ट। गाइस आज Leo और Bhagavanth kesari का है Box office पर चौथा दिन, तो वहीं Ganapath और tiger nageswara rao movie का है Box office पर तीसरा दिन। तो गाइस अगर सबसे पहले बात कर ले नंदामुरी बालाकृष्णा जी की मूवी Bhagavanth kesari की, तो गाइस ये movie Telugu language action drama movie है। तो वहीं इस मूवी में नंदामुरी बालाकृष्णा जी के साथ काजल अग्रवाल और श्रीलीला नजर आ रही हैं। गाइस मूवी का बजट है 100 करोड़ रुपए, यानी कि इस मूवी को Box office पर हिट होने के लिए 110 करोड़ रुपए की कमाई करनी होगी। और मूवी बनकर तैयार हुई थी अनिल रविपुडी के डायरेक्शन में। और गाइस इस मूवी ने रिलीज से पहले ही 36 करोड़ रुपए का प्रॉफिट ले लिया था और अब ये मूवी Box office पर भी काफी बढ़िया कलेक्शन करती जा रही है। तो इस मूवी ने अपने पहले दिन इंडियन नेट कलेक्शन कर लिया है 22 करोड़ रुपए का, तो वहीं दूसरे दिन कमा लिए हैं 14 करोड़ रुपए। और गाइस तीसरे दिन इस मूवी ने कमा लिए हैं 15 करोड़ रुपए। और अगर आप बात करें आज यानी कि इसके चौथे दिन के कलेक्शन की, तो गाइज आज की ऑक्यूपेंसी कल से थोड़ी सी ज्यादा है और ये मूवी लगभग 16 करोड़ रुपए का इंडियन नेट कलेक्शन कर सकती है। तो इस मूवी का चार दिनों का इंडियन नेट कलेक्शन आ रहा है 67 करोड़ रुपए, तो वहीं इंडियन ग्रोस कलेक्शन आ रहा है 81 करोड़ रुपए। और ओवरसीज मार्केट में ये मूवी चार दिनों में 18 करोड़ रुपए का कारोबार कर रही है। तो इस मूवी का चार दिनों का वर्ल्ड वाइड ग्रोस कलेक्शन आ रहा है 99 करोड़ रुपए। और वहीं अगर आप बात कर ले tiger nageswara rao movie की, तो गाइज ये movie Telugu language period action thriller movie है। गाइस मूवी बनकर तैयार हुई थी वंशी सर के डायरेक्शन में, तो वहीं इस मूवी में Ravi teja सर के साथ नुपुर सनोन और अनुपम खेर नजर आ रहे हैं। और वहीं इस मूवी का बजट है 55 करोड़ रुपए, यानी कि इस मूवी को Box office पर हिट होने के लिए लगभग 65 करोड़ रुपए की कमाई करनी होगी। और अगर बात करें इस मूवी के Box office collection की, तो गाइस इस मूवी ने अपने दो दिनों में इंडियन नेट कलेक्शन कर लिया है 18 करोड़ 50 लाख रुपए। और अगर बात करें आज यानी कि इसके तीसरे दिन के कलेक्शन की, तो गाइस आज की ऑक्यूपेंसी काफी बढ़िया बनी हुई है और ये मूवी लगभग 10 करोड़ रुपए का इंडियन नेट कलेक्शन कर सकती है। तो गाइज इस मूवी का तीन दिनों का इंडियन नेट कलेक्शन हो रहा है 28 करोड़ 50 लाख रुपए, तो वही इंडियन ग्रोस कलेक्शन हो रहा है 34 करोड़ रुपए। और ओवरसीज मार्केट में ये मूवी 7 करोड़ रुपए का कारोबार कर रही है। तो इस मूवी का तीन दिनों का वर्ल्ड वाइड ग्रोस कलेक्शन आ रहा है 41 करोड़ रुपए। और वहीं गाइस अगर आप बात कर ले Tiger shroff की मूवी Ganapath की, तो गाइस ये movie Hindi language science fiction movie है। गाइस मूवी बनकर तैयार हुई थी विकास बहल के डायरेक्शन में, तो वहीं इस मूवी में Tiger shroff के साथ Amitabh Bachchan जी, कृति सनोन नजर आ रहे हैं। गाइस मूवी बनकर तैयार हुई है 200 करोड़ रुपए के बजट में, यानी कि इस मूवी को Box office पर हिट होने के लिए कम से कम 220 करोड़ रुपए की कमाई करनी होगी। बट गाइस ये मूवी Box office पर काफी कम कलेक्शन कर रही है। इस मूवी ने अपने पहले दिन केवल 3 करोड़ 20 लाख रुपए की ही ओपनिंग ली है, तो वहीं अपने दूसरे दिन इस मूवी ने कमाए हैं लगभग 3 करोड़ 80 लाख रुपए।
अगर अब बात करें आज यानी कि इसकी तीसरे दिन के कलेक्शन की, तो गाइज ये मूवी आज लगभग चार करोड़ पचास लाख रुपए का कलेक्शन कर सकती है। तो इस मूवी का इंडियन नेट कलेक्शन हो रहा है ग्यारह करोड़ पचास लाख रुपए, तो वही इंडियन ग्रोस कलेक्शन हो रहा है तेरह करोड़ अड़सठ लाख रुपए और ओवरसीज में ये मूवी कमा रही है चार करोड़ बीस लाख रुपए। तो इस मूवी का तीन दिनों का वर्ल्ड वाइड ग्रोस कलेक्शन आ रहा है सत्रह करोड़ अट्ठासी लाख रुपए। इस गाइस फर्स्ट वीकेंड और ये मूवी कमा रही है केवल सत्रह करोड़ अट्ठासी लाख रुपए। और वहीं अगर बात कर ले Thalapathy vijay सर की मूवी Leo की, तो गाइस Leo ने Box office पर कर दिए हैं काफी बड़े रिकॉर्ड सेट। तो गाइस ये movie Tamil language action thriller movie है। तो वहीं इस मूवी में Thalapathy vijay सर के साथ संजय दत्त और त्रिशा नजर आ रही हैं। गाइस मूवी बनकर तैयार हुई थी लोकेश कनगराज के डायरेक्शन में। तो वहीं इस मूवी ने Box office पर काफी बढ़िया कलेक्शन कर लिया है। गाइस इस मूवी ने अपने पहले दिन इंडियन नेट कलेक्शन किया अड़सठ करोड़ रुपए का, तो वहीं दूसरे दिन कमा लिए है इकतालीस करोड़ रुपए और तीसरे दिन कमाई की है बयालीस करोड़ पचास लाख रुपए की। तो वहीं अगर बात करें आज यानी कि इसके चौथे दिन के कलेक्शन की, तो गाइज आज की ऑक्यूपेंसी कल से थोड़ी सी ज्यादा है और ये मूवी लगभग तिरालीस करोड़ पचास लाख रुपए का कारोबार कर सकती है। तो इस मूवी का इंडियन नेट कलेक्शन आ रहा है एक सौ पंचानवे करोड़ रुपए, तो वहीं इंडियन ग्रोस कलेक्शन आ रहा है दो सौ तीस करोड़ रुपए और ओवरसीज मार्केट में ये मूवी कमा रही है एक सौ अड़तीस करोड़ रुपए। तो गाइज इस मूवी का चार दिनों का वर्ल्ड वाइड ग्रोस कलेक्शन हो रहा है तीन सौ अड़सठ करोड़ रुपए। तो गाइज Leo हो गई है Box office पर हिट। तो गाइज ये थी Leo, Ganapath, Bhagavanth kesari और tiger nageswara rao movie की Box office रिपोर्ट। आप लोग को वीडियो कैसा लगा कमेंट करना ना भूलें और अगर चैनल पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपको मिलती रहेगी चैनल पे हर मूवी की Box office रिपोर्ट। अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।